Hello students, welcome to my channel study with hello suman. तो आज के इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं एक्सरसाइज 1G का क्वेश्चन नंबर 15। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 15 में क्या दिया गया है, in a school five by eight of a student are boys. तो एक स्कूल है जिसमें फाइव बाई एट क्या है, बॉयज़ है। If there are two forty girls, ठीक है, जिसमें से टू फोर्टी आपको बोला जा रहा है कि फाइव बाई एट बॉयज़ है। इफ़ यदि टू फोर्टी गर्ल्स है तो find the number of boys in this school. तो आपको क्या निकालना है, बॉयज़ कितना होगा आपको वो बताना है, ठीक है। ऐसा तो आपको फ्रैक्शन में दे दिया गया है। तो देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका यूनिक क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और बहुत सिंपल तरीके से मैं आपको करवाऊंगा। तो देखिए गिवन क्या है, नंबर ऑफ बॉयज़, आराम से देखिएगा, नंबर ऑफ बॉयज़ क्या है फाइव बाई एट, ठीक है। अब देखिएगा टोटल जो है ये टोटल आ रहा है, टोटल इसमें बॉयज़ भी है गर्ल्स भी है, ठीक है। दो पार्ट में मैं इसको बांट रहा हूँ, थोड़ा सा समझिएगा। अगर मैं ये बॉयज़ है और ये गर्ल्स है तो बॉयज़ का बात करूँ तो बॉयज़ आ रहा है वन बाई टू, गर्ल्स आएगा वन बाई टू। लेकिन जब टोटल का बात करेंगे तो क्या आ जाएगा one by two plus one by two, ठीक है, यानी कि टू बाई टू, यानी कि two by two, two by two यानी कि वन। तो, तो कंप्लीट पार्ट का जब हम लोग बात करेंगे, जब हम लोग कंप्लीट पार्ट का बात करेंगे तो कंप्लीट पार्ट आपका क्या होता है, वन होता है। अब मैं आपको ये कहानी मैंने क्यों सुनाया आपको, मैंने इसलिए सुनाया क्योंकि आपको नंबर ऑफ बॉयज़ दे दिया गया है फाइव बाई एट और गर्ल्स जो है आपको नंबर में दिया गया है, फ्रैक्शन में नहीं दिया गया है। तो गर्ल्स कितनी होगी, तो टोटल रेशियो होता है हम लोगों का वन, वन में से जब बॉयज़ को माइनस कर देंगे तो गर्ल्स आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिएगा then the ratio of, then the ratio of girls, girls का ratio is one minus five by eight, यानी कि टोटल में से अगर बॉयज़ को हम लोग घटाएंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितना आ जाएगा, एलसीएम लीजिएगा तो वन से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो eight minus five by eight यानी कि थ्री बाई एट क्या है, गर्ल्स है, और फाइव बाई एट क्या है, बॉयज़ है। इतना आप लोगों को क्लियर हो गया, थ्री बाई एट क्या है, गर्ल्स है, और फाइव बाई एट क्या है, बॉयज़ है, है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा। तो हम लोगों को यहाँ पे बोला गया है, तो अब हम लोग को यहाँ पे सबसे पहले हम लोगों को निकालना पड़ेगा कि टोटल स्टूडेंट कितना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो बॉयज़ इतना है, गर्ल्स इतना है, और गर्ल्स मेरे को पता है कि टू फोर्टी है, लेकिन बॉयज़ कितना होगा वो भी बताना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग को टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो let total number of student, total number of students को हम लोग क्या मान रहे हैं, एक्स मान रहे हैं, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट को हम लोग एक्स माने हैं।
तो गर्ल्स का, गर्ल्स कितना है three by eight into total, total का थ्री बाई एट पार्ट कितना है गर्ल्स है, यानी कि टू फोर्टी गर्ल्स है। जब टोटल स्टूडेंट का थ्री बाई एट पार्ट निकालेंगे तभी तो कितना आ जाएगा, टू फोर्टी आ जाएगा। अब x तो मल्टीप्लाई में है, मेरे को x का वैल्यू निकालना है। जब आप थ्री बाई एट को इस पार लेके आएंगे तो ये क्या हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। तो जब डिवाइड में हो रहा है तो इसको सॉल्व करेंगे तो टू फोर्टी डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज कीजिएगा तो ये आपस में चेंज हो जाएगा, यानी कि थ्री बाई एट के जगह में एट बाई थ्री हो जाएगा। इसको कैंसिल कीजिएगा एट टाइम्स, यानी कि एटी टाइम्स, ठीक है। यानी कि कितना आ जाएगा आपका, तो x का वैल्यू आ गया आपका, x का वैल्यू आ गया आपका सिक्स फोर जीरो, यानी कि ये आ गया आपका टोटल स्टूडेंट्स। आपका x क्या माने थे हम लोग, टोटल स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे लिखिएगा hence the total student, the total number of students is six forty. तो टोटल स्टूडेंट्स आपको पता चल गया सिक्स फोर्टी है। नाउ अब देखिएगा यहां से, now number of boys, number of boys आपको क्या निकालना है, नंबर ऑफ बॉयज निकालना है, ठीक है। तो नंबर ऑफ बॉयज निकालने के लिए क्या करेंगे, टोटल में से, टोटल नंबर में से माइनस कर देंगे किसको, गर्ल्स को। तो टोटल नंबर आपके पास कितना है, टोटल नंबर आपके पास है सिक्स फोर्टी में से गर्ल्स कितनी है, गर्ल्स से आपका टू फोर्टी, जब आप माइनस कर दीजिएगा तो फोर हंड्रेड क्या आ जाएगा आपका बॉयज। समझ में आ गया आप लोगों को? यानी कि आप लिखिएगा नाउ, और सॉरी यहाँ पे लिखिएगा hence the number of boys is four hundred. Number of boys is कितना है, फोर हंड्रेड। तो देखिए सबसे पहले ये क्वेश्चन समझ में आ गया आप लोगों को। आप लोगों को बॉय फाइंड करना था, लेकिन वो फ्रैक्शन में दिया गया था कि बॉय कितना है आपका फाइव बाई एट पार्ट है, और फिर मैंने टोटल में से जब बॉयज़ को घटा दिया तो गर्ल्स आ गया। अब देखिए हम लोग total number of student x मान लिए हैं, तो देखिए टोटल स्टूडेंट का ही तो three by eight part two forty आ रहा है। जब इसको मैंने सॉल्व कर दिया तो मेरा टोटल स्टूडेंट्स यहाँ पे आ गया, और टोटल स्टूडेंट्स में से जब आप गर्ल्स को हटा माइनस कर देंगे तो आपका बॉयज आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था लेकिन यूनिक था, ठीक है। चलिए so students please note down this question. So students I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वाकई अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए। और ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।